बोजपुरी सुपस्टार पवन सिंग और खेसारी लाल यादो दोनों की एक साथ फिल्में रिलीज हो गई है कुली नमबर वन बिहार जारखेंड समेट मुंबई गुजरात हर जगे रिलीज होई है यानि कि हर बार की तरह जैसे कि भोजपुरी फिल्में पाँच राजियों में रिलीज होती है और इस बार कुली नमबर वन भी पाँच राजियों में रिलीज होई है लेकिन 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 पवन सिंग की फिल्म मैंने उनको सजन चुल लिया सिर्फ दो जगे बिहार और जारखन में ही रिलीज हुई है आपको बता दे कि बिहार और जारखन में पवन सिंग की फिल्म क्रैक फाइटर ने 12 सफता यानि सफलता पुरोग 12 सफता पूरे कर लिये है पवन सिंग ने अपने दर्शकों का धेर सारा धन्यवाद किया आपको बता दे पवन सिंग की फिल्म मैंने उनको सजन चुल लिया और कूली नमबर वन दोनों जो भी दर्शक देख के आ रहे हैं सभी को यह फिल्म बहुत अच्छी लग रही है क्योंकि कूली नमबर वन एक पारिवारिक फिल्म है एक सामाजिक मुद्दे पर बनी हुई फिल्म है इसके लिए यह फिल्म काफी लोगों तक लोगों को इमोशनली अटेश्ट कर रही है ठीक उसके उल्टे मैंने उनको सजन चुल लिया एक रोमैंटिक ट्राइंगल लव स्टोरी है जो कि लोगों को बहुत पसंदारी है और खास कर पवन सिंग की यह एक्शन मुवी है और पवन सिंग एक्शन के लिए जाने जाते हैं इसलिए लोगों को यह फिल्म काफी रास आ रही है अब देखना यह दिल्चस्प होगा कि आने वाले कुछ दिनों में ही पता चल जाएगा कि फिल्म हिट हो रही है या फ्लॉप वैसे कहा जा रहा है कि इन दोनों फिल्मों के लिए सिनेमा हॉल बुक हो चुके है और जिस तरह से सिनेमा हॉल बुक हुए है ऐसा लग रहा है कि इन दोनों फिल्मों की कमाई ताबड तोड होने वाली है यानि आप कह सकते हैं कि बॉक्स ओफिस पर अच्छे खासे कलेक्शन होने वाले है और भोजपुरिया बॉक्स ओफिस गुले गुलजार होने वाली है बोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले करना कर दो भी करदा कि अप्राइब कर दोड़ा करें झाल झाल झाल